दोस्तों, अगर आपके भी फ़ोन पे काफ़ी ज़्यादा virus आ चुके हैं तो आप उन्हें remove करना चाहते हैं तो आज की वीडियो को आप बिल्कुल सही देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन से कैसे virus को remove कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो इसके लिए आपको करना क्या, आपकी इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना है। मेरा नाम है आकाश और आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारी वीडियोस को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले वीडियोस को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन बेल्स को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना, जिससे कि फ्यूचर में कोई वीडियोस आप अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलो गाइस वीडियो टाइम वेस्ट किया, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस करना क्या है आपको, आपको इसके लिए अपने फ़ोन पे एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो गाइस वो एप्लीकेशन बहुत ही तगड़ी है, जिसकी मदद से आप अपने फ़ोन के virus को remove कर सकते हैं। हाँ तो गाइस इस एप्लीकेशन का नाम है नॉक्स सिक्योरिटी और मैंने इसे ओपन कर लिया। तो आप यहाँ से स्टार्ट पर क्लिक करिए और स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। तो यहाँ से स्कैनिंग ऑटोमेटिक होगा, जो कि आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन को और आपके फ़ोन के स्टोरेज पे सारे वीडियोस, फाइल, डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब कुछ स्कैन करेगा। क्योंकि हमारा प्ले स्टोर पे प्ले प्रोटेक्ट का ऑप्शन मिलता है, जो कि हमारे फ़ोन की एप्लीकेशंस को ही वो जांच करता है। लेकिन हमारे फ़ोन पे काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं, जो कि हमारे गैलरी पे हम बहुत ज़्यादा डाउनलोड वगैरह करते रहते हैं आजकल मूवी वगैरह बाहर से, तो वो सारी चीज़ों में भी virus घुसे रहते हैं। तो ऐसे में हमारा प्ले स्टोर उन चीज़ों को स्कैन नहीं करता, सिर्फ एप्लीकेशन को स्कैन करता। तो ये एप्लीकेशन आपको मदद करेगी और इसमें आपको बैटरी और डिवाइस का जो भी ऑप्शन वगैरह मिल जाता है, बट मैं इसे स्किप करता हूँ। और उसके बाद यहाँ से शॉर्ट को लॉन्ग टाइम वगैरह ऑप्शन मिलता है, आप इसे ऐड कर सकते हैं, बट मैं इसे स्किप करके यहाँ से डायरेक्टली स्कैन पे क्लिक कर दूँगा। अब यहाँ से स्कैन होने के बाद ये थोड़ा सा समय लेने वाला है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो पहला ही चीज़ यहाँ से virus स्कैन करेगा कि आपके फ़ोन पे virus है या नहीं। उसके बाद नीचे आपके प्राइवेसी वगैरह सब कुछ चेक करेगा कि आपका सब कुछ सिस्टम सही है या नहीं, और वो सारा रिजल्ट आपके सामने लेके रख देगा। ठीक है, तो यहाँ से ट्वेंटी वन परसेंट हुआ है, तो ये थोड़ा सा समय लेने वाला है, तो हम थोड़ा सा इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं। ओके, देखिए गाइस स्कैन हो चुका है और यहाँ पे हमारे फ़ोन पे एक सिस्टम जो कि दिखा रहा है कि ये चीज़ आपके फ़ोन पे गलत है, आप इसे तुरंत remove करें, नहीं तो आपके फ़ोन को नुकसान हो सकता है। इस सामने आपको ला के रख दिया है, तो आप यहाँ से डायरेक्टली इसे क्या करेंगे, रिसॉल्व now पे क्लिक करके एप्लीकेशन को अपने फ़ोन से डिलीट करोगे। अगर आप बाहर से डिलीट करोगे ना तो इस एप्लीकेशन के कुछ फाइल्स आपके फ़ोन पे ही रह जाते हैं, तो इसलिए आप यहाँ से रिसॉल्व now पे क्लिक कर देना, जिससे कि आपकी एप्लीकेशन अगर आपके काम की है नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बट उसके अंदर जो virus होंगे ना उसे एप्लीकेशन remove करेगी। ठीक है, आप रिसॉल्व पे क्लिक कर लेना। फिलहाल मैं इसे स्किप करता हूँ और यहाँ से एड्स वगैरह आ सकते हैं, तो एड्स को आपको स्किप कर लेना है, काफ़ी ईजी आप सभी को पता है। और उसके बाद फिर आप जब इस एप्लीकेशन में बाहर आएंगे ना तो इसमें नीचे लोगे तो आपको junk cleaner, app lock, running app and hot tools का भी ऑप्शन मिल जाता है। जंक क्लीनर पे आपके फ़ोन के जो सिस्टम पे केसेस फाइल, कुकीज़ फाइल जो पड़े रहते हैं किसी काम के नहीं होते, आप उसे remove कर सकते हो। एप्लीकेशंस को लॉक करना रहा तो आप उसे एकदम से लॉक कर सकते हो। रनिंग ऐप्स में जो आपके फ़ोन पे बैकग्राउंड में चलते रहते हैं और आपके फ़ोन को हीट करते रहते हैं या आपकी बैटरी तेज़ी से खर्च करते रहते हैं, उन्हें आप स्टॉप कर सकते हो। नोटिफिकेशन काफ़ी ज़्यादा आते हैं गेम्स खेलते समय, तो उन्हें आप यहाँ से बंद कर सकते हो। और हॉट टूल का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपको Manage security, message security, full scan and encrypting के लिए बहुत कुछ आपको ये ऑप्शन मिल जाता है इस एप्लीकेशन में और सब कुछ एकदम से फ्री है, तो आपको इसे यूज़ करना है। मेन हमारा जो टॉपिक था ना virus को remove करने का, तो आपको पहले ही दिख जाता है स्कैन का। आप यहाँ से इस पर क्लिक करके जो भी चीज़ें आपके सामने ले आएगा उसे आप रिजॉल्व कर लेना। अगर उससे सही नहीं होता तो आप डायरेक्टली उन एप्लीकेशन को डिलीट कर देना, ठीक है। तो देखो गाइस एप्लीकेशन बहुत ही बढ़िया है, आप इसे ज़रूर यूज़ करिएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आशा करता हूँ गाइस आपको एक अच्छी एप्लीकेशन मिल चुकी होगी जिससे कि आप अपने phone ke virus को remove कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल से ना भूलें। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।